Hello everyone, welcome back to my channel. तो आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसे फेस के साथ अभी क्यों हूँ। अभी हो रहे हैं रात के साढ़े ग्यारह और मैं आई हूँ अपना स्किन केयर रूटीन करने। तो एक्चुअली मैं स्किन केयर रूटीन में मैंने अपना फेस वॉश ऑलरेडी कर लिया था, तो सोचा कि आज मैं आपको एक चीज़ के साथ इंट्रोड्यूस करवाती हूँ जो मैं अभी रेगुलर यूज़ कर रही हूँ, that is toner. तो ये टोनर मैं अभी आपके साथ दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में, और इस वीडियो में आपको इस टोनर के बारे में बताने वाली हूँ। मैंने अपना फेस वॉश ऑलरेडी कर लिया था, लेकिन आ, क्या होता है ना कि आप कितना भी मेकअप अपना रिमूव कर लो, फेस वॉश कर लो, लेकिन कहीं ना कहीं आपके फेस पे डस्ट रह जाती है, जो ब्लैकनेस होती है वो रह जाती है। कितने भी आप फेस वॉश से और उससे सफाई कर लो अपना मेकअप रिमूवर से, लेकिन कुछ ना कुछ आपके ऊपर रहता ही है। तो इस टाइम जब आप टोनर यूज़ करते हो, टोनर कॉटन में डिप करके जब आप उसको रिमूव करने की कोशिश करते हो तो देखोगे कि एक लेयर आपका ब्लैकिश अभी भी निकलेगा। तो ये जो टोनर है ये है Dermafique का, और ये काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ। एक्चुअली मेरा सेकंड बोतल है। फर्स्ट बोतल मुझे बहुत टाइम पहले एक कोलाब्रेशन में आया था और तब मैंने उसको यूज़ किया था, तो उसमें तीन चार बॉटल एक साथ थे, लेकिन वो सारे ख़त्म हो गए हैं क्योंकि इस बात को लगभग एक साल हो गए हैं। उसके बाद से मैंने ये वाला बॉटल जो है वो परचेज़ किया था और इसमें थोड़ा सा मैंने यूज़ किया है। तो ये आप अगर देख रहे हो तो इसका पैकेजिंग, इसके ऊपर एक कार्डबोर्ड भी था तो वो तो मैंने फेंक दिया है। इसका पैकेजिंग जो है ये कुछ ऐसा है और बहुत ही क्लासी सा लुक है। तो पैकेजिंग अच्छी भी हो लेकिन अच्छी हो बुरी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, प्रोडक्ट अच्छा होना चाहिए। तो Dermafique का ये जो टोनर है, इस टोनर का नाम है Dermafique cell by cell all important skin toner. अच्छा, ये टोनर के बारे में एक अफवाह ऐसी है कि इसे सिर्फ पिंपल स्किन वाले ही यूज़ कर सकते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अगर आपकी स्किन ड्राई है, आपकी स्किन ऑयली है, आपकी स्किन कॉम्बिनेशन है या सेंसिटिव है, सेंसिटिव वालों को तो थोड़ा चेक करके करना चाहिए क्योंकि क्या पता उनको सूट करे या ना करे, लेकिन बहुत सारे सेंसिटिव स्किन वालों को भी ये सूट करती है। और स्पेशली पिंपल स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि ये पिंपल स्किन पर बहुत ही अमेजिंग काम करता है। मेरी स्किन अभी पिंपल्स नहीं है, बहुत टाइम से नहीं है, मतलब सालों से पिंपल्स नहीं है, लेकिन किसी टाइम में हुआ करती थी, बट उस टाइम में मैं ये प्रोडक्ट के बारे में जानती भी नहीं थी अपने टीन एज में। तो खैर, जब बहुत सालों से मेरे फेस पे पिंपल्स बिल्कुल नहीं है और मेरी स्किन अभी राइट now dry है, नॉर्मल भी नहीं बोलूँगी, और जैसे जैसे विंटर बढ़ेगी वैसे वैसे मेरी स्किन ड्राई होती जाएगी, उसके छिलके उतरते जाएंगे स्किन के। तो स्किन ड्राई है और मैं उस पर ट्राई करती हूँ। इसका एक और बेनिफिट क्या है पता है? मेकअप तो रिमूव करता है, लेकिन ये आपकी स्किन को डे बाय डे ग्लोई बनाता है। आप खुद यूज़ करोगे और समझोगे, इसमें अल्कोहल नहीं है, कोई भी एसएलएस नहीं है तो ये बहुत अच्छा है कि कोई भी टोनर अगर अल्कोहल फ्री है एसएलएस फ्री है तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है। उसके साथ तो आँख मुंह बंद करके चले जाना चाहिए। चलिए अब आपको मैं यूज़ करके दिखाती हूँ। ये अंदर से कुछ ऐसा है और इसका मैं अगर दिखाऊं वाटर तो ये एकदम वाइट कलर में है, मतलब इसका कोई कलर नहीं है। मैं कैसे आपको दिखाऊं, <laughs> कोई कलर नहीं है। अच्छा, मैं ना इसको एक कॉटन में ली हूँ, ठीक है, ये वाइट कॉटन है और इसके ऊपर मैं ली हूँ। मैं जस्ट फेस वॉश करके ये वीडियो बनाना शुरू की थी और थोड़ी सी वीडियो डार्क मोड जैसी होगी क्योंकि मैं अभी नाइट में शूट कर रही हूँ सिंपल ट्यूब लाइट पर, तो मेरा रिंग लाइट है उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है। तो खैर ये देखिए, और इसको मैं रिमूव कर रही हूँ, आप खुद देखना। कहीं ना कहीं आपका जो मेकअप या डस्ट वगैरह रहता है वो रह जाता है। अच्छा अब आपको दिखाऊं, दिख रहा है थोड़ा थोड़ा? आप ये खुद से ट्राई करके देखना, आप जो भी टोनर यूज़ करते हो, जो भी यूज़ करते हो उसको आप ट्राई करके देखना, वो आपके मेकअप जो होंगे उसको रिमूव करने में बहुत हेल्प करता है। और मुझे मुझे इसलिए ये टोनर बहुत पसंद है। देखो मेरे स्किन पे अभी भी कितनी काली पीली लगी हुई है, तो ठीक है, तो मैं इसे अच्छे से कर रही हूँ। एक्चुअली मैं इसको दो बार यूज़ करती हूँ अभी तो, एक मेकअप रिमूवर की तरह और एक मीन्स फेस क्लीन करने की तरह, और दूसरा यूज़ करती हूँ इसे एज अ टोनर, जब अपने स्किन पे लगा के इसको छोड़ देती हूँ थोड़ी देर। उसके बाद जो आप नाइट क्रीम लगा सकते हो, मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो, एज you wish, आप जो भी चाहो। अच्छी बात यह है ना कि ये मुझे तो बिल्कुल भी जलन नहीं देता है। बहुत सारे टोनर में आपका फेस ना थोड़ा सा जलने लगता है, लेकिन इसमें नहीं है, अल्कोहल फ्री है और फ्रेगरेंस फ्री है, इसमें किसी तरह का फ्रेगरेंस भी नहीं है, तो ये बहुत अच्छा है। और आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पर अभी भी कितना डस्ट था, ठीक है। तो आप यूज़ कर सकते हो इसको। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको थोड़ा सा पैच टेस्ट ज़रूर करना चाहिए। मैंने कॉटन को उल्टा कर लिया है और इसे एज अ टोनर की तरह मैं लगा लूँगी। और क्योंकि ये ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल है तो ये मेरे स्किन पर तो कोई हार्म नहीं करता। और अगर आप लोग यूज़ किए हुए हो तो आप लोग भी देखना, आपके स्किन पे भी ये मुझे नहीं लगता कि हार्म करेगा। हाँ, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो थोड़ा सा आपको चेक करना पड़ेगा और आप देख सकते हो। और इसे ऐसे लगा के छोड़ दो। डे टाइम में, अभी तो विंटर आ गए हैं, बट समर टाइम में जब हम लोग एक्सेस गुलाब जल टोनर का यूज़ करते हैं उस समय भी आप लगा के छोड़ोगे तो आपको खुद से लगेगा कि आप अंदर से रिफ्रेशमेंट महसूस कर पा रहे हो। तो आप ज़रूर ट्राई करना।
अगर नहीं किया है तो ट्राई करना। और ये मुझे काफ़ी पसंद आया और बहुत पसंद आया। इसके पहले भी मैं बहुत सारे टोनर का यूज़ की हूँ, प्लम का, काया का, इवन ओ थ्री का भी यूज़ की हूँ, ममा अर्थ का यूज़ की हूँ, सेंट बोटानिका का भी यूज़ की हूँ। बहुत सारे टोनर हैं, हम लोग ब्लॉगर हैं तो हमारे पास बहुत सारे रहते हैं, तो हम यूज़ किया हुआ है। बट अभी तक मैं बोलूँगी कि जितने सारे टोनर मैंने यूज़ की है, one of the best toner है ये। ये टोनर मेरा फेवरेट बन गया है। सबसे अच्छी बात इसकी सेल्फ लाइफ भी थ्री इयर्स की है और जो प्राइस है ये अंडर फाइव हंड्रेड है, five forty nine sorry four forty nine का है। और जो कभी-कभी आप किसी अमेज़न फ्लिपकार्ट से या इनकी ओन वेबसाइट से लेते हो तो बहुत सारा डिस्काउंट भी मिल जाता है। ये कोई कोलैबोरेशन वाला वीडियो नहीं था, जस्ट मैं यूज़ करती हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर की। किसी भी तरह का इसमें कोई कोलैबोरेशन नहीं है, नो पीआर नो कोलैबोरेशन। हम इतने बड़े नहीं है कि अभी ब्रांड हमें अप्रोच करें। खैर तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.